हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर Varnita Khanna, आपकी अपनी occupational थेरेपिस्ट। पिछली वीडियो में हमने बात करी है पेन एंड AUTISM के बारे में। इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है वो डिस्कस करना रह गया था, इसलिए मैं एक छोटी सी वीडियो और बना रही हूँ। जब हमने बात करी थी INTERVENTION की कि हम पेन कैसे बच्चे को सिखाएंगे, उसमें हमने बात करी पेन कैसे सिखाएंगे। फिर नेक्स्ट स्टेप हमने बात करी कि पेन जब वो बच्चा समझ जाता है और पेन एक्सपीरियंस कर रहा है तो आके आपको बताएगा। और, अ, कई बार क्या होता है कि पेन जो है बहुत बड़े रीजंस की वजह से भी होता है। जैसे हमने बात करी थी कि ईयर इन्फेक्शन हो सकता है या बच्चे के स्टिचेस लग गए हैं, तो उस केस में आपको डॉक्टर के पास जाना है। अब डॉक्टर्स जो हैं कैसे समझेंगे? सबसे पहला क्वेश्चन डॉक्टर्स का ये होता है, हम थेरेपिस्ट भी सबसे पहले सवाल ये पूछते हैं कैसे लगी, कब लगी, क्या हुआ, सब बताओ। अब आधे से ज़्यादा टाइम आप लोग को पता ही नहीं होता होता क्या है, कैसे लगी थी, कब लगी थी, क्या हुआ था। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपने बच्चे को उसके लिए भी प्रिपेयर करें। ये भी हमारा पेन एंड AUTISM का ही एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। अब इसके लिए हम क्या करेंगे? सबसे आसान तरीका, one simple effective technique is story telling. आप अपने बच्चे को स्टोरी टेलिंग टेक्निक जो है सिखाएंगे। स्टोरी टेलिंग में उसने सिर्फ क्वेश्चंस को आंसर करना है, आपने स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछना है और ये आपने उसको रेगुलर प्रैक्टिस देनी है। ठीक है, डिफरेंट सेटअप्स में आप डिफरेंट एरियाज़ में डिफरेंट, अ, टाइम में आप उसको ये चीज़ प्रैक्टिस करा सकते हैं। तो आप उससे स्पेसिफिक क्लोज एंडेड क्वेश्चन पूछेंगे, क्या हुआ नहीं पूछेंगे, मगर आप ये पूछ सकते हैं कि अच्छा किस टाइम पे हुआ, you know वो स्पेसिफिक दिन में, दोपहर में हुआ, उस समय और क्या-क्या था। आप स्पेसिफिक सवाल पूछ सकते हैं। आपने कोई मूवमेंट करी, आप कहीं बैठे, आपने किसी से बात करी, आप कुछ खेल रहे थे, आपने किसी चीज़ को पुश किया, किसी चीज़ से आप लगे, आप कहीं गिर गए। स्पेसिफिक क्वेश्चंस पूछिए और उसको प्रैक्टिस कराइए। वो स्पेसिफिक आंसर बताएगा आपको कि मेरे यहाँ पेन हो रहा है, अ, ज़्यादा हो रहा है, इस टाइम से हो रहा है, जैसे उसके चोट लग गई थी तो मैं खेल रहा था, मैं गिर गया और फिर मेरे को, अ, जो है यहाँ पे थोड़ा कुछ लगा और लाल लाल मैंने ब्लड देखा। इनफ। मतलब ऐसा नहीं है कि उसको एग्जैक्टली बताना है, बट आपके जनरल क्वेश्चंस को अगर बच्चा you know answer कर देता है एक स्टोरी के फॉर्म में, आपने उसको सिखाना है कि हम स्टोरी बता रहे हैं उस इवेंट की, तो इसको हम कहते हैं स्टोरी टेलिंग टेक्निक एक्चुअली। तो अगर वो बच्चा आपके क्वेश्चंस के आंसर कर देता है एक स्टोरी के फॉर्म में, एक सीक्वेंस में कि ये, ये, ये जो भी उसे बता सकता है, जो भी उसे पता है, जिस भी तरह से वो एक्सप्रेस कर सकता है, तो बहुत सारी एड ऑन इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है और आपको जो गेस करना होता है वो कम हो जाता है। तो इसको ज़रूर ट्राई करिए और ये आपका सिर्फ मेन में नहीं और डिफरेंट एस्पेक्ट्स में भी बहुत काम आएगी। और, अ, हमें पता है AUTISM में अगर हम बच्चों को प्रिपेयर करें और हम उनको सिखाएं एक चीज़ को स्पेसिफिक स्पेसिफिक आंसर करना, जो चीज़ विजुअली होती है, जो चीज़ वो एक्सपीरियंस करते हैं, उसको you know visual forms में एंड फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन में, तो बच्चे बहुत जल्दी सीख जाते हैं, बहुत जल्दी से हमें करेक्ट आंसर्स दे देते हैं। तो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ही हमें चाहिए in an event of pain, in an event of any kind of injury, then why not use it. ये उनकी स्ट्रेंथ है, हम उसको जितना यूज़ करेंगे उतना हमारे लिए ही बेनिफिट होगा। तो do try story telling technique. This is the last part of pain in autism and it is going to be really helpful. Um, ये आज यहाँ पे ख़त्म हो रहा है PAIN IN AUTISM का topic. And do subscribe my channel, share it with your friends and family, and keep posting your comments and, uh, you know queries कि आप किस टॉपिक पे चाहते हैं मैं और वीडियोस बनाऊँ, आपकी क्या क्वेरीज है। Feel free to contact me on any, uh, you know, topic जो भी आपका कंसर्न है। Thank you, take care.